Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आपको Oppo F21 और F21 Pro के फ़ोन में फुल स्क्रीन सेटिंग को ऑन करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। इसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा कन्वेंस टूल का ऑप्शन। कन्वेंस टूल के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। कन्वेंस टूल के ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे पहले आप लोगों को नेविगेशन बटन सेट करना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं नेविगेशन बटन का ऑप्शन है। नेविगेशन बटन के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। नेविगेशन बटन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले swipe gesture from both side का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग जो है दोनों साइड से स्लाइड करके बैक आ सकते हैं, जिसमें आप लोग स्वीप गेचर लगा सकते हैं। और यहाँ पे वर्चुअल बटन का ऑप्शन है। वर्चुअल बटन के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो टाइप की आपको वर्चुअल बटन दिखाई देंगे। एक तो है लेफ्ट साइड क्लिक करके आप लोग बैक आ सकते हैं, एक तो है राइट साइड क्लिक करके आप लोग बैक आ सकते हैं। यहाँ पे आप लोग जो भी स्टाइल चूज करना चाहते हैं वो स्टाइल पहले आप लोग यहाँ से चूज कर लीजिए। इसके बाद नीचे है ऑटो हाइड वर्चुअल बटन का ऑप्शन, इसको आप लोग ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद ये तीनों नीचे की वर्चुअल बटन हाइड नहीं होती हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को इसको ऑन करने के बाद लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ कॉर्नर में देखेंगे एक बिंदी दिखाई देंगी। इसी बिंदी पर आप लोगों को क्लिक कर देना है इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद। जैसे इस बिंदी पर क्लिक करेंगे तीनों वर्चुअल बटन ऑटोमेटिक हाइड हो जाएंगी और आपका फ़ोन फुल स्क्रीन में हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं virtual button navigation button hide हो चुकी है और हमारा पूरा फ़ोन फुल स्क्रीन में हो चुका है। नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करते हैं, नोटि यहाँ पे नेविगेशन बटन शो होती है और ऑटोमेटिक हाइड हो जाती है। और दोस्तों इस तरीके से आपको करना है फुल स्क्रीन। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करिए।